तो हम एक औषधि, दिव्य औषधि के लेकर आज पुनः उपस्थित हैं। वो औषधि है छोटी दूधी छोटी दूधी। जी हाँ, आपने सही सुना, छोटी दूधी। तो ये छोटी दूधी का प्रजाति है। देखिए, बहुत अच्छे सब हमारे किसान के खेत में फले फूलते हैं। तो ऐसे हम दिखाएँगे, हमारे किसान के खेत में बहुत सारे बूटियाँ हैं, उसको घास पतवार के, खर पतवार के रूप में छोड़ देते हैं और उसको मारने के लिए दवा का प्रयोग करते हैं। जिस दिन किसान उस बूटी को पहचान ले कि हमें इसका लाभ लेना है, तो उस दिन इसका चमत्कार ही चमत्कार दिखेगा। वो दूधी घास से क्या प्रयोग होगा हमारे जीवन में, जिसको संग्रहणी की बीमारी है, बार बार पैखाना जाने की बीमारी हो, और इतना ही नहीं, शीघ्र पतन होने की समस्या हो, बवासीर होने की समस्या हो, तो ये छोटी सी दूधी बहुत चमत्कारी है। तो ये देखिए, छोटी सी दूधी किस प्रकार हमारे खेत में होते हैं। ये पूरा पानी कम पड़ता है तो होता है, पानी पड़ने के बाद इसमें इतना मोटा मोटा गद्दा के जैसा हो जाएगा कि लोग, पहलवान लोग इस पर पटक भी देंगे तो कुछ नहीं होगा। तो ये छोटी दूधी इस प्रकार से इनके होते हैं, पीछे वाला भाग और आगे वाला भाग। इसमें छोटे छोटे फल भी लगते हैं और इसकी बहुत चमत्कारिक लाभ हैं। यानी पानी को क्लीन करने में, लीवर को क्लीन क्लीन करने में, माने सफाई करने में, आँख की रतौंधी को साफ करता है, आँख के कचरा को साफ करता है, आँख की रोशनी को बढ़ाता है, लीवर की ताकत देता है। यानी हमारे पैखाना जो पतला होते हैं उसमें बहुत अच्छा सा अचूक औषधि है। जिनको तीन बार चार बार दस्त लगता है, खूनी आव होता है, उजला हो या लाल पैखाने के रास्ते में आव निकलता हो, तो उसके लिए अचूक औषधि। तो इस औषधि का बहुत सारे कमाल है, जितना भी हम कहेंगे आपको कम ही दिखाई देगा, कम ही सुनाई देगा। तो इस औषधि का बहुत अनंत लाभ है। इसको एक से दो गाल ताज़े जल के साथ ले लें, चबा लें, ऊपर से पानी पी लें, तो बहुत अच्छे से काम करती है ये औषधियाँ। तो इस चमत्कारिक बूटी को, छोटी दूधी बूटी को आप लोग याद करें अपने जीवन में, जिस प्रकार से लेना चाहते हैं उस प्रकार से लें। शरीर के कहीं से खून निकलता उसमें बंद करने का काम करता है। नाक में नाकसीर हो, बवासीर में हो, मासिक के दरमियान ज़्यादा खून बहता तो वहाँ भी काम करता है। हमारे लीवर ख़राब हो गया, कुछ भी खाते हैं भोजन पचता नहीं, तो उसमें भी बहुत अच्छे से पैखाना को सख्त करता है, कड़ा करता है, तो उसमें हमारे बूटियाँ को लाभ होता है। तो इस बूटी को चिन्हें, हमारी दूधी बूटी, चमत्कारिक बूटी जो खेत की अनंत बूटी, ये इस प्रकार से फैल हो जाते हैं खेत में। आप लोग चिन्ह लें, पहचान लें और इसका जीवन में लाभ लें।